हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। जैसा कि अभी व्यापम का ट्रेंड चल रहा है, व्यापम में बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है दिवाली के बाद, तो आप सब अपनी अपनी पढ़ाई को जो है वो बहुत ही तेज़ गति से चालू कर दीजिएगा ताकि आप लोग जल्दी से जल्दी सिलेक्शन ले पाएँ। ठीक है, तो मैं ईश्वर आपके साथ शुरुआत करता हूँ संविधान स्पेशल की एक नई सीरीज़ में। जैसा कि आप सबको पता है, मैंने इससे पहले जो भी लेक्चर बनाया हुआ है संविधान का, मैंने अभी तक आपको सन सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर उन्नीस सौ नौ आज मैं बताऊंगा, तो उन्नीस सौ नौ तक की जो भी वीडियो रहेगी वो आज आपको क्लियर हो जाएगी। तो जो लोग नए हों वो पुराने वीडियो से, पुराने वीडियो को देखकर ज़रूर आएँ। तो हम शुरुआत कर रहे हैं आज उन्नीस सौ नौ का अधिनियम मार्ले मिंटो सुधार। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग दरअसल जो संविधान स्पेशल पढ़ रहे हैं या हम पढ़ रहे थे क्या, लास्ट क्लास तक मैंने आपको भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान में आपको पढ़ा रहा था और इस भारतीय संविधान में मैं आपको बता रहा था सन अठारह सौ अट्ठावन से भारत, अठारह सौ अट्ठावन के भारत शासन अधिनियम से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक जब तक भारत आज़ाद होता है तब तक की हम सीरीज चल पढ़ रहे हैं। और इसको हमने नाम दिया था क्या, इसको हमने दिया नाम दिया था क्या, ताज का शासन। एक्चुअल में नाम नहीं दिया जाएगा था, ये जो शासन चल रहा था वो ताज का शासन ही चल रहा था। जब महारानी विक्टोरिया भारत की स्वर सामग्री, भारत, भारत की साम्राज्ञी घोषित हो जाती हैं और इसके बाद जो है वो ब्रिटिश संसद का सीधा हस्तक्षेप यहाँ हो चुका था। तो मैंने दरअसल आपको लास्ट क्लास में आपको कुछ अठारह सौ, अठारह सौ तिरानवे तक के एक्ट बहुत अच्छे से पढ़ा दिए हैं और आज जिस एक्ट पर हमको चर्चा करनी है वो हमको करनी है उन्नीस सौ नौ के, उन्नीस सौ नौ के मार्ले, उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम पर, मार्ले मिंटो सुधार और अधिनियम हम इसको बोलेंगे। क्लियर बात हुई? मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम कब पास हुआ? उन्नीस सौ नौ में हुआ। सबसे पहली बात तो ये थी, ये मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम को एक मुख्य नाम दिया गया था। क्या नाम दिया गया था? इसके दो नाम दिए गए थे। दो मुख्य नाम इसलिए दिए गए थे, एक जो मार्ले थे, एक जो मार्ले थे वो क्या कर रहे थे, मार्ले इंग्लैंड में उसी समय पर क्या कर रहे थे, जो इंग्लैंड की संसद हुआ करती थी वहाँ पर भारत सचिव के पद पर आसीन थे। भारत सचिव का पद वहाँ पर वो क्या कर रहे थे, भारत सचिव का पद वो संभाल रहे थे, इसलिए इसको क्या रखा हमने, मार्ले कहा। और जो लॉर्ड मिंटो हुआ, लॉर्ड मिंटो द्वितीय हुए, लॉर्ड मिंटो सेकंड जो हुए वो उस समय क्या थे, भारत, भारत के वाइस, वाइस राय का पद संभाल रहे थे। समझ में आ गया? इस कारण से इसका नाम जब ज्वाइंट हुआ तो क्या हो गया, मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम होकर हो, हो गया। अब दूसरी बात ये मुख्य विशेषता इसमें ये निकल के आती है कि जो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम था उसको हमने एक नाम और दिया। क्या नाम दिया हमने? हमने उसको बोला पृथक निर्वाचन का, हमने इसको एक नाम दिया पृथक निर्वाचन, पृथक निर्वाचन का वैधानिक स्वीकृति, पृथक निर्वाचन की वैधानिक स्वीकृति इसमें मिली, या इसको पृथक निर्वाचन का अधिनियम भी कहा जाता है। एक नियम ये, ये दो नामों से ये जाना जाता है। अब ये पृथक निर्वाचन की वैधानिक स्वीकृति कैसे मिली, मैं आगे आपको डिस्क्रिप्शन में बता रहा हूँ, पर यहाँ से आप रिलेट कर सकते हैं कि पृथक निर्वाचन नाम से पहली बार जो चीज़ आई थी वो किस अधिनियम में आई थी, तो उन्नीस सौ उन्नीस के, उन्नीस सौ नौ, सॉरी, उन्नीस सौ नौ के मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम में आई थी। और मैंने आपको ये बता दिया, लॉर्ड मार्ले दरअसल उस समय भारत सचिव का पद संभाल रहे हैं और लॉर्ड मिंटो वहां पर वायसराय का पद संभाल रहे हैं भारत में। इसके बाद इसमें क्या हुआ, इसमें एक चीज़ ये हुई कि एक मुख्य विशेषता इसमें ये निकल के आई कि जो केंद्रीय, हमारी जो केंद्रीय, हमारी जो केंद्रीय विधान परिषद हुआ करती थी, जो केंद्रीय विधान परिषद हुआ करती थी, केंद्रीय विधान परिषद हुआ करती थी, उसकी संख्या 16 से बढ़ाकर हमने कितनी कर दी, 60। ये जो केंद्रीय विधान परिषद कुछ नहीं हुआ करती थी, जो वर्तमान राज्यों में जो विधान परिषदें रहती हैं, जो राज्यों का अपना अपना जो राज्यों की जो अपना अपना क्राइटेरिया रहता है, वहाँ जो मंत्री पद रहते हैं जिसको हम विषय विशेष स्पेशलिस्ट बोलते हैं, वो दरअसल यहाँ बैठते थे, तो उनकी सदस्य संख्या हमने बढ़ा दी थी। क्यों, क्यों? क्योंकि इतने बड़े भारत को, इतने बड़े भारत को अंग्रेज संभाल पाना थोड़ा सा मुश्किल सा लग रहा था उन्हें कि भाई इतने बड़े भारत को हम कैसे संभालेंगे। तो उनने क्या किया था, कुछ, कुछ इस तरीके से उनने सोचा कि यार भारत के कुछ लोगों को क्यों ना हम उतारा जाए और यहीं के लोगों से थोड़ा सा क्या कराएंगे हम, शासन वगैरह या जो प्रशासन का काम की, की कराया जाएगा। तो इस तरीके से दरअसल क्या हो गया, उन्होंने थोड़ी सी जो चीज़ें भारत के लोगों के पास रखी और भारत के लोगों में दरअसल क्या हुआ, उन्होंने अपनी अपनी केंद्रीय परिषद में उन्होंने उतारा। समझ में आया आप लोगों को? चलिए थोड़ा सा मैंने मैप इसलिए बना दिया ताकि समझ में आए कि हम दरअसल जो पढ़ रहे हैं वो भारत पढ़ रहे हैं, भारत का संविधान पढ़ रहे हैं। अब जब केंद्रीय विधान परिषद में 16 से 60 बढ़ाकर कर दी गई थी तो एक मुख्य विशेषता यहाँ ये निकल के आ रही थी कि भाई पहली बार जो वायसराय की परिषद हुआ करती थी, ये जो वायसराय की जो केंद्रीय परि-, समिति हम जिसको बोलें, वो जो समिति हुआ करती थी उसमें पहली बार किसी भारतीय को, आ, किसी भारतीय को सदस्य बनाए जाने की इन्होंने क्या किया था, सदस्य बनाए जाने का क्या किया, सदस्य बनाए जाने का पहली बार, आ, सदस्य बनाया या पहली बार सदस्य बनाए जाने का काम किया। तो जब सदस्य बनाए जाने का पहली बार काम किया कि वायसराय की समिति में एक भारतीय सदस्य होगा और भारतीय सदस्य जब होगा तो एक व्यक्ति आया जिनका नाम था सत्येंद्रनाथ टैगोर। सत्येंद्रनाथ, सत्येंद्रनाथ, क्या नाम आया, सत्येंद्रनाथ। अब ये जो सत्येंद्रनाथ थे इनको क्या दिया गया, इस समिति में विधि अधिक, विधि सदस्य बनाया गया। इस समिति का विधि सदस्य मतलब ये होता था कि देखो जैसे भारत का जो विधि आयोग है, भारत का जो विधि आयोग है वो क्या कर सकता है, वो विधि आयोग जो है सिफारिश कर सकता है, लेकिन केंद्र सरकार को उसकी सिफारिश है मानना या ना मानना उनके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन वो सिफारिश कर सकता है। तो सत्येंद्रनाथ जी जो के, सत्येंद्रनाथ जी जो थे वो दरअसल क्या कर रहे थे, हमारे विधि सदस्य थे, विधि सदस्य थे तो सिफारिश कर सकते थे। और एक मुख्य विशेषता इसमें ये रखी, ये मुख्य विशेषता इसमें ये रखी गई थी कि पहली बार बजट टाइप से जो है प्रश्न पूछने का या कार्यकारी परिषद में बजट पर भाषण करने का या प्रश्न का उत्तर लेने का जो भी था वो अधिकार दिया गया है इसमें, ठीक है। अब मुख्य बात ये ये निकल के आती है, मैंने आपको अभी भी बताया था कि मैंने आपसे जब शुरुआत की मैंने इसकी, तो मैंने आपको बताया कि इसको पृथक निर्वाचन की वैधानिक स्वीकृति मिली। अब पृथक निर्वाचन की वैधानिक स्वीकृति इस अधिनियम में इसलिए मिली क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, आपको ये पता है कि अठारह सौ पचासी में, देखो हम थोड़ा आगे आ चुके हैं आधुनिक भारत से, अठारह सौ पचासी में कांग्रेस का स्थापना हो चुकी थी। कांग्रेस की स्थापना हो चुकी तो लगातार हर साल जो है वो अपने अपने अधिवेशन स्टार्ट कर रही थी। अधिवेशन वो स्टार्ट कर रही थी, तभी क्या हुआ था, जब ये बात चल रही थी तो जो लॉर्ड मिंटो भारत के वायसराय उस समय चल रहे थे, इनका शासनकाल चल रहा था 1905 से लेकर 1910 के आसपास। 1905 से लेकर 1910 के आसपास जब लॉर्ड मिंटो का शासनकाल चल रहा था, उसी समय क्या हुआ, एक घटना घटी। क्या घटना घटी कि 1906 में इसी अधिनियम के माध्यम से, लॉर्ड मिंटो के माध्यम से जो लियाकत अली थे हमारे, कौन थे? अ, लियाकत, एक मिनट रुकना जरा, सॉरी इसको रुक, एक मिनट रुको। तो पृथक निर्वाचन को वैधानिक स्वीकृति मिलने का पहला कारण ये था कि उन्नीस, एक मुख्य बात ये आ रही थी कि 1906 में आगा खां, आगा खां की, आगा खां की, आगा खां की अध्यक्षता में क्या हो रहा है, मुस्लिम लीग का गठन हो रहा है। अब ये मुस्लिम लीग क्या हो रही मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का भी जो एसोसिएट है वो कुल मिलाकर इसी तरीके की एक समिति, इसी तरीके का एक संगठन इन्होंने बना लिया था। अब उस संगठन की मुख्य विशेषता ये थी कि मुस्लिम लीग में एक महत्वपूर्ण बात ये थी कि जो भी उच्च पद हुआ करता था या जो भी मुस्लिम सदस्य हुआ, हुआ, हुआ करते थे, ये क्या हुआ था, जो भी मुस्लिम सदस्य हुआ करते थे उनकी जो, उनकी जो, उनका जो निर्वाचन, उनका जो निर्वाचन किया जाना था, उनका निर्वाचन केवल कौन कर सकते थे, उनका निर्वाचन केवल मुस्लिम लोग कर सकते थे। अच्छा, ऐसा ये तो थोड़ा सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिल रहा था कि भाई मुस्लिम लोगों का चुनाव केवल मुस्लिम लोग करेंगे, और हमको ये पता था कि हम ये देख रहे थे कि ये पूरा का पूरा बंगाल का अपना पार्ट जो था वो पूरा का पूरा मुस्लिम बहुल था, यहाँ तक कि हैदराबाद का अपना पार्ट मुस्लिम बहुल था, यहाँ पूरा का पूरा सिंध का जो प्रांत था वो पूरा का पूरा मुस्लिम प्रांत था, और ये लाहौर वगैरह भी पूरा का पूरा मुस्लिम क्षेत्र था। तो ये जो व्यक्ति यहाँ पर आए थे ये केवल ये चाह रहे थे कि हमारे जो मुस्लिम सदस्य जाएंगे उन्हें हम केवल मुस्लिम चयन करेंगे। तो इससे सांप्रदायिकता बढ़ी और इसका कारण क्या हुआ, उन्नीस सौ उन्नीस में माल्या मिंटो सुधार हुआ। इधर तक बात क्लियर हो गई। अब चलते हैं हम इसके आगे। अब एक बात क्या हो रही है, इसी समय जब ये सुधार अधिनियम हो रहा है तभी उन्नीस सौ तभी क्या हो रहा है 1906 के आसपास एक कलकत्ता अधिवेशन कर रही है कांग्रेस की। कांग्रेस अपना 1906 में क्या कर रही है, इसी समय 1906 में क्या कर रहा है, क्या हो रहा है, कलकत्ता अधिवेशन हो रहा है। अब देखो ये जो कलकत्ता अधिवेशन है वो इधर हो रहा था कलकत्ता अधिवेशन में, और उसी समय 1906 में क्या हुआ, कांग्रेस ने एक स्वराज्य की, स्वराज्य का नारा लगा दिया कि भाई हमको क्या चाहिए, अब स्वराज्य चाहिए, हमें नहीं चाहिए आपकी गुलामी नहीं चाहिए। तो उन्होंने स्वराज्य का नारा उठा दिया। स्वराज्य का जब नारा उठाया, इसके बाद जो है जब 1906 में मुस्लिम लीग का गठन हो गया तो ये दोनों दो गुटों में बढ़ गई, एक तो मुस्लिम लीग बढ़ गई, एक वो हिंदू अलग हो गए। तो यहाँ से जाके ये महत्वपूर्ण महत्वपूर्णों में से एक साबित हुआ और इससे अभी तक बहुत सारे क्वेश्चन डले। तो इधर तक आपको ये ये बातें मैं समझता हूँ मुख्य तौर से आपको समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको लिए चलता हूँ, अब मैं आपको लिए चल सकता, आ, लिए चलता हूँ इस पे जो अभी तक मुख्य तौर पे जो प्रश्न आए हुए हैं वो कैसे प्रश्न आए हुए हैं। तो दरअसल इसमें मुख्य रूप से प्रश्न ये आया हुआ है, सबसे पहला, सबसे पहला यदि हम प्रश्न बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर पहला हम बात करेंगे कि वो कौन सा अधिनियम था जो जिसने पृथक निर्वाचन को वैधानिकता या पृथक निर्वाचन को वैधानिकता स्वीकृति प्रदान करी, तो वो था 1919 का मार्ले मिंटो सुधार। ये पहला ऑब्जेक्ट क्वेश्चन हो गया। क्वेश्चन नंबर सेकंड जब ये होगा कि वह कौन सा अधिनियम है जिसने भारत में सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया, तो यही था मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम। क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करेंगे कि वह कौन सा अधिनियम के अधिनियम के तहत या कौन से अधिनियम के पहले या बाद में मुस्लिम लीग का गठन हुआ, तो इस अधिनियम के पहले मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ, 1906 में हो गया। किसकी अध्यक्षता में हुआ, आगा खां की अध्यक्षता में। विशेषता क्या थी, विशेषता ये थी कि मुस्लिम लीग के जो सदस्य थे उन्हीं केवल कौन निर्वाचित कर सकता था, केवल मुस्लिम लोग निर्वाचित कर सकते थे। जब ये आया तो इसमें क्या हुआ, सांप्रदायिकता बढ़ावा मिला कि भाई मुस्लिम अलग हो रहे हैं, हिंदू अलग हो रहे हैं, हिंदू मुस्लिमों में फूट डालो, फूट की भावना उत्पन्न हो रही है। थर्ड क्वेश्चन यहाँ से महत्वपूर्ण ये निकलता है, जो टिप्पणियां लिखने के लिए आती हैं, या मैं आपसे बोलूं कि ये जो मेंस में लिखने आएगा या कोई भी आ जाता है कि भाई 1909 का मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम को आप क्या करिए, वर्णन कीजिए, तो इतनी जो मुख्य मुख्य बातें आप यदि बता देंगे तो मैं समझता हूं कि इतना सफिशियंट रहेगा, ठीक है ना। तो वह कौन सा बिल पास था जो सांप्रदायिकता को बढ़ावा दे रहा था, तो सांप्रदायिकता को बढ़ावा देने का काम किया था मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम ने, ठीक है ना। तो महत्वपूर्ण बात क्या है, ये सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया इसने। अच्छा, सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया इसने, ये महत्वपूर्ण बातों में से एक बात निकल के आई, क्लियर बात है। तो मैंने आपको दरअसल इसके पहले जो भी बढ़ाया हुआ है आप उनको हमारी डिस्क्रिप्शन में जाकर वहाँ पुराने वीडियो को अच्छे से देखें, वॉच करें। फिर मिलता हूँ मैं आपको अगले वीडियो में। ये संविधान स्पेशल की सीरीज हमारी चल रही है, इस संविधान स्पेशल की सीरीज ये पूरे एग्जाम्स में क्लियर होएगी। जहाँ भी ऑब्जेक्ट आएगा, आपके जो भी ऑब्जेक्ट है वो आए हैं, ऑब्जेक्ट वाले पेपरों में पूरा क्लियर कराएगा। लेकिन ये जो सीरीज चल रही है, ये वाली, ये चल रही है यूपीएससी स्पेशल के लिए और एमपीपीएससी स्पेशल के लिए, क्योंकि जो यूपीएससी एमपीपीएससी की जो मेंस या प्री के जो क्वेश्चन रहते हैं वहाँ मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में बताता हूँ, इसीलिए मैं आपको इतने कॉन्सेप्चुअल तरीके से मैं बताता हूँ, क्योंकि फैक्ट भी मैं बताते चलता हूँ, लिखते चलता हूँ, लेकिन कॉन्सेप्ट यदि हम समझ लेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम, अ, हमें रटना नहीं पड़ेगा और रटी विद्या हमको ज़्यादा दिन तक काम नहीं पड़ती। तो मेरे प्यारे भाइयों बहनों मित्रों, यदि आपको अच्छे से तैयारी करना है प्लीज़ जुड़ जाइए career vision kareli से, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भेज दीजिए। कोई डाउट आ रहा है तो कमेंट में लिख दीजिए, मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.